supreme court का एक फैसला आया है और यह जो फैसला supreme court ने दिया है वो पैतृक संपत्ति को लेकर है। अब पैतृक संपत्ति का जो विवाद हुआ वो किसी और के बीच में नहीं, आप भी सुनेंगे इस फैसले को तो आप भी हैरान रह जाएंगे। और आप देख रहे हैं कि ये फैसला यानी कोर्ट में क्या-क्या हुआ, क्या मामला जो है यानी याचिका दायर किया गया और किस तरह से उसका जो है आपको जजमेंट supreme court के द्वारा दिया और निचली अदालत ने क्या फैसला दिया, आ, उन सभी बातों पे आज चर्चा करेंगे। लेकिन आज आपके लिए ये समझना बेहद जरूरी है कि ये जो विवाद है वो किन के बीच में है। तो हम आपको बता दें, ये विवाद जो है सिर्फ पिता और बेटे के बीच का है, यानी पैतृक संपत्ति को लेकर यानी जो एक तरह से विवाद हुआ वो किसी अन्य के बीच है, पिता और बेटे के बीच में है। अब सवाल ये उठता है कि ये पिता और बेटे के बीच में जो है विवाद किस लिए हुआ, क्यों हुआ और क्या-क्या प्रतिक्रिया दिया गया, इन सभी बातों को देखते हैं। सबसे पहले देखें पिता के द्वारा, ठीक है, पिता के द्वारा सब पारिवारिक कर्ज की अगर बात करें तो पिता के द्वारा जो है परिवार में किसी कारणवश हो सकता है कि किसी प्रकार का कोई कर्ज लिया गया हो। अब यह भी हो, हो सकता है कि पिता उस कर्ज को चुकाने में असमर्थ हो। कर्ज जो पिता के द्वारा लिया गया, मान लेते हैं उनका जो भी कार्य रहा होगा उनके लिए पिता के द्वारा कर्ज लिया गया, लेकिन पिता उस कर्ज को नहीं चुका पा रहे हैं, तो क्या वो पैतृक संपत्ति को बेचकर चुका सकते हैं? विवाद इसी के लिए था। पिता के द्वारा पैतृक संपत्ति को बेचा गया और पिता के द्वारा जो पैतृक संपत्ति को बेचा गया तो उस पे आपत्ति दर्ज जो है वो बेटे के द्वारा कराया गया कि ये पिता नहीं बेच सकते हैं, इसमें मेरा भी हक है। बेटे का ऐसा कहना था कि इसमें मेरा भी हक है, आप बिना मेरी सहमति के इस प्रॉपर्टी को नहीं बेच सकते हैं। लेकिन पिता का जो एक तरह से बस दलील यही है कि पिता ने जो संपत्ति बेचा है अपने ऐशो आराम के लिए नहीं, पिता ने जो संपत्ति बेचा है वो कर्ज को चुकाने के लिए, ठीक है। अब यहां पे देखें कि पारिवारिक कर्ज को चुकाने के लिए मान लेते हैं पुत्र या अन्य रिश्तेदार, अन्य हिस्सेदार, है ना, कि एक तो पुत्र भी हिस्सेदार है और दूसरा भाई भी हिस्सेदार है, बहन जो है वो भी हिस्सेदार है, हिस्सेदार है, तो अन्य जो हिस्सेदार है वो उस पे जो है यानी कोई अगर आपत्ति दर्ज करता है तो इसका कोई भी फायदा नहीं होगा। मतलब आप उसको चुनौती नहीं दे सकते हैं। इस बात को आप समझ लें कि अगर पिता के द्वारा बेचा जा रहा है तो ना बेटा उसको चुनौती दे पाएगा, ना जो है अन्य हिस्सेदार दे पाएगा, ना बेटी दे पाएगी। तो सवाल होता है कि पैतृक संपत्ति अगर पिता बेच रहे हैं तो कैसे रोकेंगे? हम इस सवाल के बारे में भी आगे आपको बताएंगे कि आखिर आप अगर चुनौती ही नहीं दे सकते हैं और पिता जो है उसको बेच रहे हैं पैतृक संपत्ति को, तो आप उसको कैसे रोकेंगे। लेकिन जो ये आर्टिकल टू यहाँ पर जो है दो सौ चौवन में क्या प्रावधान है, एक बार आप इसको भी समझ लीजिए। तो ये जो कानून है आर्टिकल दो सौ चौवन जो है, यानी तो इसमें पिता को, यानी पिता को ऐसा अधिकार दिया गया है कि वो संपत्ति को बेच सकते हैं और उस संप, अगर उसको बेचकर, ठीक है, मान लेते हैं उनका किसी कानूनी प्रक्रिया में पैसा लग रहा है, इलाज में पैसा लग रहा है, ठीक है, या इसके अलावा कोई एक तरह से ऐसी जरूरत है जो कि उनकी ऐसी जरूरत है कि जिसके लिए बेचना, संपत्ति को बेचना बेहद जरूरी है। इसीलिए परिवार जो है यानी उनको पूरा अधिकार है कि वो उस संपत्ति को बेच सकते हैं। कोई यानी कर्ज चुकाने के लिए वो बेच सकते हैं, कोई नहीं रोक सकता है। और ये आर्टिकल दो सौ चौवन जो है कानून है, उसमें ऐसा जो है प्रावधान है, ठीक है, हिंदू कानून के जो है आर्टिकल दो सौ चौवन, आर्टिकल दो सौ चौवन में। अब एक सवाल मन में चल रहा होगा, ये चल रहा होगा कि ठीक है पिता अगर बेचना चाह रहे हैं तो बेचें, लेकिन पिता बेटे या बेटी उनकी हिस्सा जो है पैतृक संपत्ति उसको क्यों बेचेंगे, है ना। तो हम आपको बता दें कि यहाँ जो आर्टिकल दो सौ चौवन है, है ना, चौवन और यहाँ पे दो जो है, इसमें यही प्रावधान है कि वो जो है यानी पिता जो है संपत्ति को बेच सकते हैं और साथ में अगर बेटा का जो है अगर हिस्सा है तो उसको भी बेच सकते हैं। इसलिए कि जो है अगर कर्ज उनको चुकाना है और कर्ज चुकाने के लिए अगर ये जरूरत पड़े, अब सबसे बड़ी बात है कि पैतृक या जो अनैतिक कार्य का जो कर्ज है वो हम बता देते हैं। देखिए एक कर्ज है कि जो पूरा परिवार को देखना चाहिए उसमें और वो पैतृक संपत्ति जो है उसको बेचकर चुकाया जा सकता है, लेकिन कोई भी अनैतिक कर्ज है, कर्ज है, अवैध कर्ज है, इसको आप समझ लीजिए कि आप जिसको, जिसकी मतलब है जरूरत नहीं है, मान लेते हैं उस प्रकार का कोई कार्य किया गया है और उस तरह का कोई कर्ज है, ठीक है, तो उसमें यहाँ पे आप जो है ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। अगर मान लेते हैं पिता के द्वारा अपनी ऐशो आराम के लिए संपत्ति को बेचा जा रहा है, ठीक है, मतलब है या उसको एक तरह से बेच के वो अपनी अय्याशी कर रहे हैं, उसको लुटा रहे हैं, तो क्या उस पर ऑब्जेक्शन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? और ये ऑब्जेक्शन कौन ले सकता है? बेटा ले सकता है। ऐसा अधिकार है, आपका पैतृक संपत्ति में हक है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ कंडीशन क्या हो गया? कंडीशन यही हो गया कि मान लेते हैं घर में कोई, कोई बड़ा कर्ज लिया गया फैमिली के ऊपर, हो सकते हैं कि आपके बाप पूर्वज के द्वारा ही लिया गया होगा, या फैमिली के कुछ ऐसे कार्य के लिए कर्ज लिया गया होगा, के लिए कर्ज लिया गया होगा, हो सकता है कि बेटी की शादी के लिए कर्ज लिया गया होगा, तो यहाँ पे पिता का अधिकार है कि वो पिता वो संपत्ति बेच सकते हैं। लेकिन कोई अनैतिक कार्य के लिए कि मान लेते हैं कि कोई आयोजन वो करवा रहे हैं उसको बेच के, तो वो आपके हिस्से की प्रॉपर्टी को नहीं बेच सकते हैं, है ना। जो यहाँ पर आपका हिस्सा बनता है, बेटा का हिस्सा बनता है, उसके आपके हिस्से की प्रॉपर्टी को नहीं बेच सकते हैं वो, है ना। तो इसीलिए अगर गलत तरीके से किया जा रहा है तो आप उस पर दावा पेश कर सकते हैं। अगर गलत तरीके से बेचा जा रहा है, आप ये समझ लीजिए कि पिता भी, हम ये बात पहले भी बता चुके हैं कि पिता भी क्या है, यानी वो भी एक हिस्सेदार है, ठीक है। यानी पिता जो है वो भी इस संपत्ति के सिर्फ एक हिस्सेदार है। अब हिस्सेदार है तो क्या होगा, है ना, अपना हिस्सा जो पिता है उसके अलावा यानी अब बेटे का जो हिस्सा वो तो नहीं बेचेंगे, लेकिन अगर वो सारी प्रॉपर्टी बेच रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये अवैध कर रहे हैं, तो यानी आपको जो है उस पर ऑब्जेक्शन लगाना चाहिए, ठीक है। अब सवाल ये उठता है कि जब ये मामला, ये तो supreme court ने फैसला दिया कि ठीक है पिता जो है अपने कर्ज को चुकाने के लिए वो संपत्ति बेच सकते हैं, ऐसा उनको राइट है, है ना, ये फैसला दिया कि अपनी जो है जरूरतों को, कानूनी जरूरत या कोई भी पैतृक कर्ज है तो उस जरूरत को पूरा करने के लिए वो परिवार के मुखिया हैं, वो पैतृक संपत्ति को बेच सकते हैं, है ना, पूरे को बेच सकते हैं, तो ऐसा उनका कहना है। या पुत्र हो या अन्य हिस्सेदार हो, उसमें कोर्ट में कोई भी जो है वहां पे चुनौती नहीं दे सकता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि निचली अदालत ने क्या फैसला दिया है, तो ये भी समझना आपके लिए आज बेहद जरूरी है कि जो निचली ट्रायल कोर्ट है वहां पर जो है एक तरह से क्या जो है एक तरह से क्या फैसला दिया गया होगा। तो जान लीजिए ट्रायल कोर्ट का और हाई कोर्ट दोनों का हम आपको बता देते हैं कि यहाँ पे जब जो है बेटे के द्वारा याचिका दायर किया गया तो सबसे पहले जो ट्रायल कोर्ट का फैसला है, ठीक है, ट्रायल कोर्ट का फैसला वो बेटे के पक्ष में दिया गया। मतलब क्या हुआ कि जो है एक तरह से बिक्री जो है उसको जो बेचा गया उस बिक्री को, उस बिक्री को रद्द कर दिया गया।
है ना, रद्द कर दिया गया। और रद्द करने के बाद पिता के द्वारा फिर दोबारा जो है यानी हाई कोर्ट का दरवाजा जो है वो खटखटाया गया और हाई कोर्ट ने भी उसी फैसले, ट्रायल कोर्ट के फैसले को ही बरकरार रखा। मतलब उसके बाद पिता के द्वारा जो है supreme court का दरवाजा जो है खटखटाया गया, लेकिन supreme court के द्वारा जो है एक तरह से फैसला सब कुछ को देखते हुए एक सही फैसला दिया गया। तो इसलिए हम आपको बताते हैं कि कभी भी निराश ना हो। अगर आप ट्रायल कोर्ट का केस हार जाते हैं, अगर आप हाई कोर्ट का भी केस हार जाते हैं, तो कभी निराश ना हो, supreme court भी है उसके ऊपर, ठीक है। और, और हम आपको बता देते हैं कि यहाँ पे जो पैतृक संपत्ति है कब बेची जा सकती है कब नहीं। तो पैतृक अगर कोई भी कर्ज है, ठीक है, पैतृक कर्ज है तो उसको चुकाने के लिए, ठीक है, उसके अलावा कब हो सकता है, मान लेते हैं कि पुत्री या पुत्र का ही विवाह हो तो वो बेच सकते हैं। अगर उसमें किसी प्रकार का वैसे बेसिक खर्च है तो वो कर सकते हैं। कोई मान लेते हैं किसी का अंतिम संस्कार है, ठीक है, अंतिम संस्कार है तो वो बेच सकते हैं उनके लिए। अब कोई उन पे मान लेते हैं आपराधिक मुकदमा दर्ज कर दिया है ना, मुकदमा दर्ज कर दिया या किसी प्रकार का मुकदमा है तो उसका जो खर्च है उसके लिए वो संपत्ति को, वो इसलिए कि संयुक्त परिवार जो है ज्वाइंट फैमिली के वो मुखिया हैं, इसलिए वो संपत्ति को बेच सकते हैं। तो ये आप समझ लें। इसके अलावा भी समथिंग और कुछ भी जो है यहाँ पे पॉइंट हो सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।